हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल IndoLogus में। मेरा नाम है प्रियंका और आज हम डिस्कस करेंगे CM and governor 2022। तो न्यू अपडेटेड डाटा है, जो भी न्यू अपॉइंटमेंट हुए हैं CM and governor के, वो सभी हमने कवर किए हैं फ्रेंड्स। एंड I hope ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहेगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स बिना किसी देरी के हमारी वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? Who has become the new CM of Uttar Pradesh? Right answer है ऑप्शन ए योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं तो कैपिटल है इसकी लखनऊ, जो कि गोमती रिवर के किनारे लोकेटेड है, और सीएम है योगी आदित्यनाथ और गवर्नर है यहाँ की आनंदीबेन पटेल। लेजिस्लेचर की बात कर लेते हैं तो ये है बाइकैमरल, काउंसिल भी है और असेंबली भी है। तो काउंसिल की 100 सीट है यहाँ पे और असेंबली में है 403 सीट्स। राज्यसभा की 31 सीट है एंड लोकसभा की 80 सीट है। तो ये सीट्स आपको याद रखनी है। मैक्सिमम सीट्स किस स्टेट में है पूछा जाता है काफ़ी बार, तो Uttar Pradesh is the right answer. और यहाँ पे आपको लोकेशन दिख जाएगी उत्तर प्रदेश की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पंजाब के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? Who has become the new CM of Punjab? Right answer इसका ऑप्शन बी भगवंत सिंह मान। तो पिक्चर अब मैं आपको भगवंत सिंह मान दिखेंगे जो कि न्यू सीएम हैं पंजाब के। पंजाब की बात करें तो कैपिटल इसकी है चंडीगढ़ एंड सीएम भगवंत सिंह मान है जो कि आम आदमी पार्टी से रिलेट करते हैं और गवर्नर यहाँ के हैं बनवारी लाल पुरोहित। लेजिस्लेचर की बात कर लेते हैं तो यूनिकैमरल है और असेंबली में यहाँ पे 117 सीट है, लोकसभा में 13 सीट है एंड राज्यसभा में 7 सीट है। और यहाँ पे आपको लोकेशन दिखेगी मैप में पंजाब की। तो मैप के साथ काफ़ी इजी रह जाता है कोई भी चीज़ को याद करना, तो इसलिए मैंने यहाँ पर मैप इंक्लूड किया है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? Who has become the new CM of Uttarakhand? Right answer इसका ऑप्शन सी पुष्कर सिंह धामी। तो पुष्कर सिंह धामी की पिक्चर आपको दिख रही होगी। उत्तराखंड की बात कर लेते हैं तो कैपिटल इसकी है लख सॉरी कैपिटल इसकी है देहरादून जो कि विंटर कैपिटल है, और गैरसैंण इसकी समर कैपिटल है। तो समर कैपिटल गैरसैंण भी आपको याद रखना है फ्रेंड्स। सीएम की बात कर लेते हैं तो सीएम पुष्कर सिंह धामी हैं और गवर्नर यहाँ के हैं गुरमीत सिंह। लेजिस्लेटिव असेंबली में यहाँ पर 17 सीट है, 70 सीट है, सेवन जीरो सेवेंटी सीट है एंड राज्यसभा में 3 सीट है एंड लोकसभा की बात करें तो 5 सीट यहाँ पे उत्तराखंड में देखने को मिलती है और यहाँ पे लोकेशन मिल जाएगी आपको उत्तराखंड की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रमोद सावंत किस राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं? Pramod Sawant has become the new CM of which state? Right answer is option A, Goa. तो गोवा के बने हैं प्रमोद सावंत न्यू सीएम। गोवा की बात करें स्टेट की तो पणजी इस कैपिटल है इसकी और सीएम है प्रमोद सावंत एंड गवर्नर है पी एस श्रीधरन पिल्लई। तो पी एस श्रीधरन पिल्लई यहाँ के गवर्नर हैं। गोवा की बात कर लेते हैं, it is a it is is India's smallest state by the area. तो एरिया के अकॉर्डिंग यहाँ पर हल्का सा आपको दिखेगा, तो स्मॉलेस्ट स्टेट है and fourth smallest by population, और पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग ये फोर्थ स्मॉलेस्ट स्टेट है। लेजिस्लेटिव असेंबली में फोर्टी सीट है एंड राज्यसभा में वन सीट है एंड लोकसभा में टू सीट है। तो ये सीट्स भी आपको याद रखनी है फ्रेंड्स, काफ़ी बार इससे क्वेश्चन बन जाता है क्योंकि 2022 में ही यहाँ पे इलेक्शन हुए थे इन पांच स्टेट्स में, तो इसलिए आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एन बीरेन सिंह किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं? Right answer is a option C, Manipur. तो मणिपुर के सीएम हैं एन बीरेन सिंह, पिक्चर में आपको दिखेंगे। मणिपुर की बात कर लेते हैं स्टेट की, तो इम्फाल इसकी कैपिटल है, सीएम है N Biren Singh and governor है ला गणेशन। लेजिस्लेटिव असेंबली में सिक्सटी सीट है एंड राज्यसभा में वन सीट एंड लोकसभा में है टू सीट, और यहाँ पे आपको दिख जाएगा मणिपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकनाथ शिंदे किस राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं? Eknath Shinde has become the new CM of which state? Right answer is a option A, Maharashtra. तो महाराष्ट्र के न्यू सीएम अपॉइंट हुए हैं एकनाथ शिंदे। महाराष्ट्र की बात करें तो Mumbai is a summer capital और इसकी विंटर कैपिटल है नागपुर। सीएम यहाँ के हैं एकनाथ शिंदे और गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी। लेजिस्लेचर यहाँ बाइकैमरल है, असेंबली की 288 सीट है और लेजिस्लेटिव काउंसिल में यहाँ पे 78 सीट है। राज्यसभा में 19 सीट है एंड लोकसभा की 48 सीट है। और यहाँ पे आपको ये महाराष्ट्र की लोकेशन दिखेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीतीश कुमार किस राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं? Right answer is a option B, Bihar. तो नीतीश कुमार की अगर हम बात करें तो Nitish Kumar eighteen time eighth time CM बने हैं नीतीश कुमार जी बिहार के, ये भी आपको याद रखना है। लगातार आठवीं बार ये सीएम बने हैं बिहार के। बिहार की बात कर लेते हैं तो बिहार की कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जैसे कि कैपिटल इसकी है पटना और नीतीश कुमार यहाँ के सीएम हैं एंड गवर्नर यहाँ के हैं फागू चौहान। काउंसिल में यहाँ पे 75 सीट हैं एंड असेंबली में 243 सीट हैं। राज्यसभा की 16 सीट है एंड लोकसभा में 40 सीट है और यहाँ पे आपको बिहार की लोकेशन दिखेगी।
नेक्स्ट है स्टेट हमारे पास आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल है अमरावती और यहाँ के सीएम हैं वाई एस जगमोहन रेड्डी। तो वाई एस जगमोहन रेड्डी ये यहाँ के सीएम हैं, सॉरी ये यहाँ के सीएम हैं और गवर्नर हैं यहाँ के विश्व विश्वभूषण हरिचंद्रन। और यहाँ पे आपको लोकेशन दिख जाएगी आंध्र प्रदेश की। तो फ्रेंड्स आपको एक क्वेश्चन आंसर बताना है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि भाषाई आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन सा है और ये इसकी स्थापना कब हुई थी और उस राज्य का नाम भी बताइएगा और कब राज्य बना था भाषाई आधार पर। तो प्लीज़ फ्रेंड्स इसका राइट आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट स्टेट है हमारे पास अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की अगर हम बात करें, कैपिटल इसकी है ईटानगर और सीएम यहाँ के हैं पेमा खांडू और गवर्नर हैं बी डी मिश्रा। और यहाँ पे आपको लोकेशन दिख जाएगी अरुणाचल प्रदेश की। तो नॉर्थ ईस्ट स्टेट है अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट स्टेट है हमारे पास असम। तो असम की कैपिटल है दिसपुर और हिमंत बिस्वा शर्मा यहाँ के सीएम हैं एंड गवर्नर हैं जगदीश मुखी। और यहाँ पे आपको दिखेगी लेजिस्लेटिव असेंबली में 126 सीट और लोकसभा में 14 सीट एंड राज्यसभा में 7 सीट और लोकेशन आपको दिख जाएगी यहाँ पे असम की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सॉरी नेक्स्ट स्टेट है छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ की कैपिटल है रायपुर। भूपेश बघेल यहाँ के सीएम हैं एंड गवर्नर है अनुसुईया उइके। और यहाँ पे आपको दिख जाएगा छत्तीसगढ़ जो कि मध्य प्रदेश से अलग होके 2000 में बना था। सन 2000 में ये अलग होके मध्य प्रदेश से अलग राज्य बना था। नेक्स्ट स्टेट है हमारे पास गुजरात। तो गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर और सीएम यहाँ के हैं भूपेंद्र बघेल, सॉरी भूपेंद्र पटेल। तो सीएम की बात करें तो भूपेंद्र पटेल हैं और गवर्नर हैं यहाँ के आचार्य देवव्रत। और यहाँ पे आपको गुजरात की लोकेशन देखने को मिलेगी। नेक्स्ट स्टेट है हरि-, हरियाणा। तो हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़ और यहाँ के जो सीएम हैं वो हैं मनोहर लाल खट्टर और यहाँ की गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय। और यहाँ पे हरियाणा की लोकेशन आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट स्टेट है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है समर कैपिटल जो कि शिमला है और धर्मशाला यहाँ की विंटर कैपिटल है। सीएम है यहाँ के जयराम ठाकुर और गवर्नर है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। और यहाँ पे हिमाचल प्रदेश की लोकेशन आपको देखने को मिलेगी।
नेक्स्ट स्टेट है झारखंड। झारखंड की जो कैपिटल है वो है रांची और हेमंत सोरेन यहाँ के सीएम हैं और रमेश बैस यहाँ के गवर्नर हैं। यहाँ पे आपको लोकेशन दिख जाएगी झारखंड की, जो कि बिहार से अलग होकर एक राज्य बना था। नेक्स्ट स्टेट है कर्नाटका। कर्नाटका की जो कैपिटल है वो है बेंगलुरु एंड सीएम है यहाँ के बसवराज बोम्मई और गवर्नर हैं थावरचंद गहलोत। अगर लेजिस्लेटिव असेंबली की बात करें तो यहाँ पे 224 सीट हैं और काउंसिल में 75 सीट हैं और यहाँ पे लोकेशन आपको दिख जाएगी कर्नाटका की। नेक्स्ट स्टेट है केरला। केरला की लेजिस्लेटिव असेंबली की बात करें तो 141 सीट हैं एंड लोकसभा में यहाँ पे है 20 सीट 20 सीट एंड राज्यसभा में 9 सीट है। कैपिटल की अगर हम बात कर लेते हैं तो इसकी कैपिटल है तिरुवनंतपुरम और सीएम है यहाँ के पिनरई विजयन, गवर्नर है आतिफ मोहम्मद खान। तो आ, आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के गवर्नर हैं, ये भी आपको याद रखना है। और लोकेशन एक बार देख लीजिएगा केरला की। नेक्स्ट स्टेट है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल और सीएम है शिवराज सिंह चौहान एंड गवर्नर है मंगू भाई छगन भाई पटेल। और मध्य प्रदेश की लोकेशन, सॉरी मध्य प्रदेश की लोकेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। नेक्स्ट स्टेट है मेघालय। मेघालय की कैपिटल है शिलोंग एंड सीएम है यहाँ के कॉनरेड के संगमा और गवर्नर हैं बी डी मिश्रा, जिनके पास एडिशनल चार्ज है मेघालय का। तो 4 अक्टूबर 2022 से बी डी मिश्रा के पास मेघालय का भी चार्ज आ गया था। तो बी डी मिश्रा किस राज्य के गवर्नर हैं ये आपको बताना है, किस और राज्य के गवर्नर हैं बी डी मिश्रा। तो ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे लोकेशन मिलेगी आपको मेघालय की। नेक्स्ट स्टेट है हमारे पास मिज़ोरम। तो मिज़ोरम की कैपिटल है आइजोल एंड सीएम है यहाँ के जोरमथंगा एंड अगर गवर्नर की बात करें तो हरी बाबू कंभमपति यहाँ के गवर्नर हैं। और यहाँ पे आपको नीचे दिखेगा मिज़ोरम, सॉरी मिज़ोरम यहाँ पे आपको दिखेगा। नेक्स्ट स्टेट है हमारे पास नागालैंड। तो नागालैंड की कैपिटल है कोहिमा एंड सीएम है यहाँ के नेफ्यू रियो और गवर्नर है जगदीश मुखी। और जगदीश मुखी के पास एडिशनल चार्ज है नागालैंड का। तो जगदीश मुखी एक सीएम है असम के, असम के सीएम हैं एंड नागालैंड के सीएम हैं। तो यहाँ पे आपको लोकेशन दिख जाएगा नागालैंड का। नेक्स्ट स्टेट है उड़ीसा। उड़ीसा की बात करें, भुवनेश्वर इसकी कैपिटल है और सीएम है यहाँ के नवीन पटनायक जी, जिनकी पिक्चर आपको दिख रही है नवीन पटनायक जी। और गणेशी लाल यहाँ के गवर्नर हैं और लोकेशन में यहाँ पे आपको उड़ीसा दिखेगा। नेक्स्ट स्टेट है राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल है जयपुर, जो कि पिंक सिटी के नाम से जानी जाती है, और गवर्नर यहाँ के हैं, सॉरी सीएम है यहाँ के अशोक गहलोत, जिनकी पिक्चर आपको दिख रही है, और गवर्नर है कलराज सिंह मिश्र। तो कलराज मिश्रा यहाँ के गवर्नर हैं और कैपिटल सॉरी लोकेशन आपको दिख जाएगी यहाँ पे राजस्थान की। नेक्स्ट स्टेट है सिक्किम। सिक्किम की जो कैपिटल है वो है गंगटोक एंड प्रेम सिंह तवांग, जो प्रेम सिंह तवांग यहाँ के गवर्नर सीएम हैं और गवर्नर हैं गंगा प्रसाद। और सिक्किम के बारे में एक याद रखिएगा फ्रेंड्स, पॉइंट्स हैं, Sikkim is a least population state in India. तो लीस्ट पॉपुलेशन है इसकी, छोटा सा एक राज्य है और यहाँ पे हल्का सा आपको दिखेगा सिक्किम। नेक्स्ट स्टेट है तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल है चेन्नई और सीएम है यहाँ के M K Stalin and governor है R N Ravi. Legislative assembly की बात करें तो 234 सीट है, लोकसभा की 39 सीट है एंड राज्यसभा की 18 सीट है और यहाँ पे आपको तमिलनाडु दिखेगा। तो नेक्स्ट स्टेट है हमारे पास तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल है हैदराबाद, जो कि मूसरी रिवर पे है एंड सीएम यहाँ के हैं चंद्रशेखर राव और गवर्नर है यहाँ की तमिलिसाई सौंदर्यराजन। लोकेशन यहाँ पे आपको दिख जाएगा तेलंगाना का। और तेलंगाना का फॉर्मेशन कब हुआ था? सेकेंड ऑफ जून 2014। तो 2014 में इसका फॉर्मेशन हुआ था, 2 जून 2014 को इसका फॉर्मेशन हुआ था। नेक्स्ट स्टेट है हमारे पास त्रिपुरा, जिसकी कैपिटल है अगरतला और सीएम है यहाँ के मानिक शाह, जो कि न्यू अपॉइंट किए गए हैं और गवर्नर है सत्यदेव आ, सत्यदेव नारायण आर्य और यहाँ पे लोकेशन आपको दिख जाएगा त्रिपुरा का। नेक्स्ट स्टेट है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल की कैपिटल है कोलकाता, जो कि हुगली रिवर पे है और सीएम यहाँ की हैं ममता बनर्जी और गवर्नर है ला गणेशन, जिनके पास एडिशनल चार्ज है वेस्ट बंगाल का। तो इससे पहले कौन थे वेस्ट बंगाल के गवर्नर, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है फ्रेंड्स। लेजिस्लेटिव असेंबली की बात करें तो 294 सीट है एंड लोकसभा की यहाँ पे 42 सीट है, राज्यसभा की सेवन सिक्सटीन सीट है, तो 16 सीट है राज्यसभा की और लोकेशन यहाँ पर दी जाएगी आपको वेस्ट बंगाल। तो नेक्स्ट यूटी देख लेते हैं। तो यूटी है दिल्ली, तो दिल्ली की कैपिटल है न्यू दिल्ली एंड सीएम यहाँ के हैं अरविंद केजरीवाल, जो कि आम आदमी पार्टी से रिलेट करते हैं एंड लेफ्टिनेंट गवर्नर यहाँ के हैं विनय कुमार सक्सेना। डिप्टी सीएम की बात करें तो मनीष सिसोदिया है, जो कि डिप्टी सीएम है। लोकेशन यहाँ पे आपको दी जाएगी दिल्ली की।
नेक्स्ट यूटी है हमारा पुदुचेरी। पुदुचेरी की कैपिटल है पुदुचेरी और सीएम यहाँ के हैं एन रंगा स्वामी। लेफ्टिनेंट गवर्नर यहाँ के हैं तमिलिसाई सौंदर्यराजन, जिनके पास एडिशनल चार्ज है पुदुचेरी का। तो पुदुचेरी और तेलंगाना, तो तेलंगाना के पास भी इनका चार्ज है। तो तेलंगाना के गवर्नर कौन है? वो भी तमिलिसाई सौंदर्यराजन है और पुदुचेरी की भी जो गवर्नर हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर वो भी यही है। तो एडिशनल चार्ज है, ये भी आपको याद रखना है। अगर बात करें पुदुचेरी की तो लोकेशन यहाँ पे आपको हल्की हल्की सी दिख जाएगी पुदुचेरी की। नेक्स्ट यूटी है हमारा जम्मू एंड कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर की जो कैपिटल है वो है, समर कैपिटल की बात करें तो वो है श्रीनगर, जो कि मई टू अक्टूबर है। एंड जम्मू इसकी विंटर कैपिटल है November to April. Lieutenant governor यहाँ के हैं मनोज सिन्हा और चीफ जस्टिस हैं यहाँ के पंकज मित्तल। तो पंकज मित्तल न्यू अपॉइंट हुए हैं इसके chief justice of high court. Next question है हमारा, नेक्स्ट यूटी है हमारा, sorry Ladakh. Ladakh next UT है और इसकी जो कैपिटल है वो है लेह। लेफ्टिनेंट गवर्नर यहाँ के आर के माथुर हैं और डिस्ट्रिक्ट टू है लेह और लद्दाख। और फॉर्मेशन इसका हुआ था thirty first of two thirty first of October two thousand nineteen. तो यहाँ पे आपको लद्दाख देखने को मिलेगा, जो कि फॉर्मेशन हुआ था इसका thirty first of October two thousand nineteen को। तो नेक्स्ट हमारा यूटी है दादर एंड नागर हवेली एंड दमन दीव। तो इन दोनों को मर्ज करके एक ही यूटी बना दिया गया है, दादर एंड नागर हवेली को और दमन दीव को। तो इसकी जो कैपिटल है वो है दमन। और एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो इसके जो प्रशासक हैं वो हैं प्रफुल्ल पटेल। तो प्रफुल्ल पटेल इसके प्रशासक हैं, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे इसकी लोकेशन दमन एंड दीव की। नेक्स्ट है लक्षद्वीप। तो लक्षद्वीप की कैपिटल है कवरती और यहाँ पे आपको दिखेगी लक्षद्वीप जो कि एक आइलैंड है और ये भी एक यूटी है। और इसके जो प्रशासक हैं वो भी प्रफुल्ल पटेल हैं, जिनकी पिक्चर आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट है चंडीगढ़। तो चंडीगढ़ की अगर हम बात करें तो कैपिटल इसकी चंडीगढ़ ही है और यहाँ पे आपको दिख जाएगा चंडीगढ़। बनवारी लाल पुरोहित इसके एडमिनिस्ट्रेटर हैं जो कि यहाँ के प्रशासक हैं। तो चंडीगढ़ के प्रशासक कौन है? बनवारी लाल पुरोहित, ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है अंडमान निकोबार, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। इसकी जो कैपिटल है वो है पोर्ट ब्लेयर। ये भी एक कैपिटल है, सॉरी ये भी एक यूटी है। और यहाँ पे आपको अंडमान एंड निकोबार जो आइलैंड है वो देखने को मिलता है इंडिया से बाहर।
यहाँ पे आपको दिखेगा लोकेशन। और इसके अगर प्रशासक की बात करें तो एडमिरल डी के जोशी इसके प्रशासक हैं, जिसकी पिक्चर आपको देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड्स ये यूटी और वो मैंने कवर कर लिया है। आशा करती हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी और आप सबके लिए हेल्पफुल रहने वाली है। एंड वीडियो अगर अच्छी लगी है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड के संग शेयर करना ना भूलें। पीडीएफ के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा Telegram channel. And thank you so much for watching friends. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिए और तैयारी करते रहिए। Thank you friends.